आपको नहीं बता ना रास्ते में कोई पी के गार्डी चला रहा हो या चारपच लड़के घटा हो जाए नहीं है पुलीस वाला असपास तुम क्यों अकेली गई तुम ने क्यों ठोटे कपड़े पहने इतना लेड़ाने के क्या जरुपत थी किसी दोस्त को साथ तो I don't care की मेरे बारे में कौन क्या बोल रहा है पर वो मुझ से related के बारे में अगर कुछ बात होगी ना तो फिर मेरा असली रूप पता चलेगा वो चीज जो मेरे साथ कभी हुई नहीं है जिंदगी में भगवान करे हो भी ना उसको इनक्ट करने के लिए standing ovation मिल रहा है and there are actual women out there in the world who have been through this मेरे पास काम नहीं था और यह काम नहीं था of course मैं काम ढूंड रही थी और नहीं मिल रहा था यह भी सत्य है पर वो कोई ऐसा difficult difficult phase नहीं था मैंने चुट्टी मांगी थी क्योंकि मुझे दो दिन के लिए कहीं जाना था और मुझे बहुत खुशी-खुशी उन्होंने बोला कि हाँ हाँ मैं आप दो नहीं चार दिन की चुट्टी लिजिए मैंने का ओके ठीक है मुझे लगा आपने कुछ स्कृट्ट में इदर उदर किया होगा, so sweet of you मैं चुट्टी पे चली गई मुझे बाद में बता चला कि अगले दिन उन्हें चलते सीन में किसी और को बुला लिया मैं एक सीन आधा शूट करके गई थी हलो और वेल्किम टेली मसाला मैं हूँ फैजान और मेरे साथ में हैं एक ऐसी मैडम जिन को देखने के बाद में आप उनको मैडम सर कहने से खुट को रोखनी पाएंगे मेरे साथ हैं one and only Gulki Yoshi. How are you Gulki? कैसे हैं अब? I am fantastic. How are you, फैजान? I am good. Long time. Yep. Yes, good to be here. And I am prepared for you for a lot of better questions. मैंने messages, dm's, आपको आते हैं कि भाई, Hasina ji. Yes, वो बहुत आते हैं. SHO Madam. And I honestly thought that in the show, 2-4 max to max, 6 months in the show. Look, अभी तक messages कर रहे हैं. मैं आपका एक आखरी पोस्ट जो मैं देख रहा था. भाई, अभी भी भी वो हुआ नहीं है and I mean I love this but sometimes it's a little scary. I have to agree. कभी कभी मैं तोड़ी सी हलकी डर जाते हूं कि यार, you know, but otherwise I love the love and 1.5 साल हो गया यार, फिर भी people love it so much. It's amazing. क्या चल रहा है आजकल जिंदगी चल रही है, आजकल dance classes चल रही है, आजकल घूमना पिरना चल रहा है, आजकल बहुत सारा किताबे चल रही है. I am getting back to reading. I am wow living a very full life basically. मजा रहे हैं आरे बहुत मजा रहे हैं. I mean I am not doing the very typical actor वाला things जो I think otherwise जो करते होंगे, पर मैं जैसे पहले जिंदगी जीरी थी, मैं वापस वैसी जिंदगी जीरी हूँ. थोड़ा explain करेंगे इस चीज को, मतलब जैसे मैं जिंदगी पहले जीरी थी, अब मैं वह actor वाली life में जीरी हूँ. मतलब actor वाली life in the sense? और क्या प्रगोता है अक्टर वाली life और नॉर्मल लाली? यार मैंने ना honestly बता हूँ, मुझे भी आज तक नहीं पता ही है. मुझे बस ये पता है कि in between works I've heard most of the actors or the ones at least I know being very stressed about it. Like being very stressed की कब शुरू होगा, ये होगा वो होगा और ये भी कर लेते और वो भी कर लेते और ऐसे भी कर लेते और वेसे भी कर लेते. और वो मुझे कभी समझ निया है. मतलब मेरा तो शोग हतम हुआ और मैं पहली पुरसत में भागियों गूमने. Solo trip. पहले मैं एक महीना घूमकर आई हूँ सिक्क्यम, पूरा सिक्क्यम जानमारा काला पत्तर तक. और फिर मैं गई हूँ दो धाई महीने की लंबी ट्रिप पे solo. तो मैं वो ऐसी हूँ. तो मैं इन सवालों के जवाब मैं नहीं दे पाती कि हा शोग के पहले जिन्दगी जी रही थी वैसी अब जी रहे हूँ. तो बस जी रहे हूँ. क्या रिजन दा मतलब जो जहां ते मुझे जो मालूम है कि जैसे आज आपका अखरी शाट और उसके दर्मिया ही आप निकल चिपनी हैं. मैं टिकेट विकेट सब गूच होगी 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 है. मैं प्रेल से प्लान था है. बहुत शोर हूँ कि सब कुछ बहुत तेमपरी है. और चाहे वो सकसेस हो, चाहे वो फेलियर हो, चाहे वो लौट अफ पैपराजी हो, या बिल्कुली बहुत भावर नी दे रहा हो. सब तेमपरी है. तो मुझे ऐसे में वो चीज़े बहुत प्यारी हैं that reconnects me to myself. कोई बोलेगा मुझे यह जाना है, किसी को यह करना है, किसी को वो नहीं करना है, अकेले जाओ आराम से हाँ, मेरा मन है कि मैं यहाँ जाओंगी चली गई, आज मेरा मन है कहीं नहीं जांगी, कहीं नहीं गई. So that freedom and that extreme amount of freedom brings extreme amount of responsibility too. मतलब मैं जब पहुँची तो मुझे पहुँ की सब से पहले तुछिया ये I began डाय हूँ और मैं अखेली हूँ जिए तेन दन बाद मैं रोहे थी कि श.थ मैं अकेली हूँ यह अगर मुझे कुछ भी हो गया तो मुरे माभाबत कैसे पहुंचेंगे तुह बहुत अछा लगता है, सब एक बार जाओ, जिन्थिगी में एक बर सा अवक्यले गुमने जाओ. अच्छा क्या कैसा काया उस ट्रिपने अपको? वह अप्टिछ है आपको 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 खुद के कंपनी नहीं पसंद है, So, वो मैंने बहुत अच्छे से सीखा, that I love my company, I can chill with myself as much as I can और उस ऐसा करने में, then everything else becomes a bonus अगर कोई है साथ में बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा लग रहा है मुझा आपसे बात करके नहीं है तो आपा अपने में सेट है So, that I learnt And second and most importantly is That anything and everything is possible इतना कुछ, बहुत दरा के रखते पता है लोग मुझे से कई बार लगता है कि especially लडकियों को तो कि अकेले नहीं जाना, ये नहीं करना, बो नहीं करना Of course, India में you have to be, you have to take care of it because it is not safe, that part I agree I hate saying this but मैं शायद अपने देश में अकेले घूमने से दरूंगी but बाहर नहीं डरूंगी, ये बहुत खराब बात है पर ये सच है और इसका कुछ नहीं कर सकते but other than that, there is बहुत कम चीजह हैं जो आपसे पॉसिबल नहीं आप आज के देन एज में, when you have a mobile, when you have internet you can do anything, you can travel anywhere, you can handle yourself and you can take care of yourself and have a fantastic time while doing all of that so you don't need to be scared, just take the first step, then I think everything is possible Okay, you said something, that in India you have to think a lot before you leave, you have to feel or face you have to feel like this you have to feel like this, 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 you have to feel like this Of course, it's a lot of times, I have to do a baseball bat in my car because we shoot twice, sometimes in a location, sometimes in a village, sometimes in a village, sometimes there are studios, you travel back and you know, you have to do a party or you have to come to someone's house, whatever I keep a bat in my car because you never know when it's happened Yeah, it's there, you can go, you can, we can see it now I don't know in my vlog, I keep it as a safety, this thing, so that you feel secure It's not that you have to go, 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 go and fight with me, you have to fight with me, you don't do that But your safety is in your hands, you don't know if someone is driving a car, you are driving a car, you are driving a car from the就是 of nowhere, you are driving a car, you are driving a car, you don't have to do that You don't even know that you don't have to do that You don't have to be protected from the car because you are driving a car, you are driving a car You have to do that Very few years And when do you think about this, that I don't have to keep up your security and that I don't have to sit and sit and sit and sit for yourself? I mean, that I don't have to smile like that You know, it's such a funny thing जब तक मेरे पास बैट नहीं था ना तब तक ऐसे बहुत किस्ते होए लाइफ में मुझे लग रहा था कि बैट होना चाहिए था और जब से बैट लिया है पूरी दुनिया सेफ हो गई है कोई छेड़ता ही नहीं है कोई परिशान ही नहीं करता I'm not inviting that by the way hello but but बहुत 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 हुए in fact I think मैं नाइगाउं से वापस आ रही थी ने ने मैं बैनरा से कहीं से वापस आ रही थी it was saturday night and I was coming back from my party and I'm a very responsible citizen like that चाहे वो signal follow करना हो या वो पी कर गाड़ी नहीं चलाना हो मैं उस मामिले मैं बहुत पर्टिकिलर हूं मतलब उसमें मुझे नहीं लगता कि चलना चलता है चलता है मैं बिलकुल नहीं काता ही नहीं दुनियादर के रूल्स मतलब रूल्स आप रूल्स में रहकर आपको जो मस्ती करने करो but rules बने हैं for a reason so I stick to that and I was coming back and and you're coming back from party you're wearing a short dress you have nice makeup and you're looking nice and sexy and everything and I feel that two bikes one here and one here one had crossed and watched and then he slowed me speed and then and then a little later his friend and they were following me for a while and you were alone at that time? and at that time I was alone at that time I also became a heroine that I will go alone, I will do all alone, I will share my children so she was following me and and at that time I didn't have a bat this was a very old thing and then I was genuinely scared and then I was genuinely scared and then I felt like if you're one person then you'll be nipot and if you're four people then you'll be able to do it and he got out of small balls and you'll see if an accident will happen in a second you'll have a case in a second justice, justice, everything is agreed but at that time it will happen and at that time I saw all the possibilities in my eyes that if they broke something or broke the car and then I was locked and plus what happens in such situations you freeze you don't know what to do you don't know what to do you go to one second and you're locked and you're not locked and you're not locked and you're not locked and it's all in truth no matter how daring you think you are which I used to think that I am I can understand what situation will be for you yes, that was very scary but at that time luckily there was a small hole patch which I had to cross and I was like, God I'll cross this and I reached the main road then it's not a problem because in Bombay there are cars in Bombay there are cars but you know Bandra the cars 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 and I was on the main road and then I realized yes, there are many cars and even they realized and they went away so it didn't happen but that made me realize that something could happen yes if they have more courage or if they have less speed or if they have less speed or if anything happens and they were four before I was one so that scared me and I was like no, brother we have to do something in the world we can't do anything we can do ourselves so I started keeping a bad or not it should be did you share this incident with your mom and dad yes, I have to tell you I have to tell you I have to tell you that you have to become a heroine and go with your friends you have to become a driver you have to become a driver you have to do it I am the same that I will leave you and leave you alone it should be the other way no that your friends leave you home and then they leave you home no I am a heroine that I will leave everyone and then I will leave so I think that after that I know I know why my parents are so pissed at me that that nothing can happen but Agulki you think sometimes people may be scared that they may judge them yes exactly I had no idea to say it because I was scared because I was the same that I will blame you why you went alone or why you went alone you went to the heroine and why do I have to put up you went alone why do you want to leave me alone and why do you go from that side why do you travel from that side why did you see the other parts so I will leave you alone बैट रख लो गुगुमा विर बलो आप थिंकिंग चेल नी कर सकते हो लेकिन आप चाते हो कि लड़की अपना भीवियर या खुद को बदले खुद को क्यों बदलो जिस लर्न हाव टू प्रोटेक्ट यॉसल्फ दुनिया भर में इतने इतने सेफ्टेंस की लासे हो रही हैं हर गली में किक बोक्सिंग सिखा रहे हैं जाओ सीखो अवोमन ओर दन एडुकेशन शूद नो रहाव टू तो बदलो ना कि क्योंकि वो इस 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 बात होती है यसे हुआ कुछ नहीं इस इंस इंसेंस में भी अगर बैट मेरे पास अरड़ी में होता ना तो मुझे शायद कम डर लगता बिकसा नाओ नो था कि अवा थो मुझे विठाट मुझे नोगाओ कर सकती हुआ तो वह पांफिदेंस मुझे बचाएगा वह गुसा नहीं साँए प्रिशा नहीं लगता है कि लोगों को थोड़ा जज करना थोड़ा कम करना चाहिए जजमेंट बहुत आद होगे हमारे बीच में हम दो मेरे दिखाते हैं कि इसी को भी जजज करने के लिए यार वी आर हुमन बींग्स एंड जजमेंट इस इस डिफेंस मेकानिजम कुछ भी होचा है इनसान के लिए सबसे इंपॉर्टन एइस सवाइवल सबसे इंपॉर्टन इस घापींट शीज़ करते हैं किसी को हम इसली जज़ करते ना कि में पता चल जाए कि हाँ ये अच्छा इंसान थाह तो भास आदेंगे अच्छा नहीं हें तो हम दूर भगा देंगे इस आउट अट जोट एवरीधिंग तो जोट वर्टो करें दिए और जादी आगा है और यह तब सही था जब हम केव मैं थे और हमें यह जज करना था कि उस ज़ाडियों में से शेर आरहा है कि नहीं पर आज के जमाने में आप मुझसे पहली बार मिले हैं और आप मुझसे ठीक से अच्छे तरीके से बात कर रहे हैं तो मैं आपको जज क्यू करूँ कि अच्छे से की बात कर रहे है इसका कुछ पक्का मोटे बहुगा मिरसे यह पक्का कुछ चा रहा है यह क्यों अच्छे से बात कर रहे, यह क्यों प्यार से बात कर रहे, उसके अब जरूरत नहीं है, we are not cavemen anymore, we are a civilized society, मैं Insta delete कर देती हू, मैं social media delete कर देती हू, तो ट्रोलिं के बारे मेरा कोई opinion नहीं है, I think it's, see I like the fact that everybody has a platform to speak, जो पहले नहीं था, जो social media ने हर किसी को platform दिया है, कि हर इंसान अपना opinion दे सकता है, वह बहुत अच्छी बात है, पर वह opinion मुझे सुनना जानना जरूरी नहीं है, मैं तो filter कर सकती हू कि मुझे क्या देखना और क्या नहीं देखना है, so even when it comes to social media, मैं बीच-बीच में ऐसे जाकती हूँ एक दम, और बहुत सारा कुछ-कुछ पोस्ट करूँगी एक महिना, और फिर एक महिने के लिए गाया बजाऊंगी, मैं डिलीट की कर देती हूँ है, कि नहीं मुझे नहीं देखना, आप अपना opinion अपने पास आखना, क्योना है, हैसे? No, it's my choice, it's my time, it's my energy, I don't want to waste it on that, आपको अपने opinion देना है Naa, please Dijit, it is most welcome, उसको किटना मुझे अंदर लेंा है वो तो मुझ पर है, ईज़ू देखनी स्टी आपने महिनों के अपने जैसे अगर ऐसा कुछ है। जैसे अब ही तो मैं बहुत आप्टर हूँ, अब भी टो मुझे ऐसा जो शहां है कि मैं रोजOU कुछ डालूंगे स्क्राइप जैसे मेरे साइकल आता है, मुझे लगता है यहाँ ह है न, तो मैं फिर कुछ दॅब अन्त करसा बाओ पहले बता लोगों कि हाभ यह है यह दुनिया में है यह यह अजिय पर यह यह never जोशल मीडिया फिर नॉड़र इंशिस्टेंस एंग आर मैं इसलील जीती जाा कते इंसान हो जोशल मीडिया पर होना नहीं होना काम के इसाब से ठीक है क्रियाती को कब लएगा के अक्टर बनते हैं I think बच्पन से I think for the longest time I lied to my parents मतलब आपने ना मतलब जो आपके रूट्स जो रहे जसरा से आपने भी बता है के पहले मैं थेटर गारा किया करती थी फिर फिर शायद आपने डबिंग ट्राइ किया पहले डबिंग करती थी मैं तो तो में स्कूल से ही करती थी फरंगी चैनल पर जो शो आय करते थी तुम बहुत रिसर्च कर क्या हो पिटा है So I've as a person I've always always been a little extra कि जो जितना दिया है उसे थोड़ा जादा ही करना है है तो फिर वो स्कूल में चाहे बेसिक पढ़ाई के अलावा extra-curricular करना हो theater करना हो या debate competition हो या tempo competition or you name it and I've done it उसके बाद यह हुआ कि मुझे कहीं से पता चला कि जब को आप जैसे जैसे आपको चीज़े पता चलती है तो मुझे यह बड़ा इंट्रेस्टिंग लगा यह बड़ा इंट्रेस्टिंग काम है तो यह बड़ा इंट्रेस्टिंग काम है और वैसे बच्चों की आवाज और वैसे तुमने खाना खाया वो करके जो करते वह बहुत मज़दार होता है तो मैंने पता किया उसके बारे में and I started doing it and I think again I was the only child who did it I was in 7th or 8th or some 8th और वो मैंने किया और वो मैंने लगातार 3-4 सालों तक किया और बहुत सारे उस वक्त फिरंगी चानल आया था जहापे Australian or Argentina के और यहावाके सारे शोस हिंदी में टाब होते थे Disney उस वक्त हिंदी में बहुत सारे वो अपने डब करके डालता था Timon and Pumba and वो प्रिंसे वाले कॉन से हैं बहुत सारे काफी सारे तो वो सारे वो सब किये मैंने and used to have so much fun कि आप जाओ मस्ट studio में बैठो और पहले में बैठके देखती थी कि ये लोग एक ही आत्मी पांच अलग अलग तरीकी की आवाज निकाल रहा है and for a kid that was fascinating like एक scene है, एक scene में पांच character और पांचु की आवाज इस एक इंसान ने निकाली कैसे ये तो सीखना ही है मुझे ये तो करना ही है मुझे so I just sit and observe and learn and then practice and then I started doing that कोई राजक की आवाज के बताना चाहोगी अर्या बहुत साल होग और दब्हिं के मुझे वहाला character नहां बहुत वादा फेट आवेट था हमने तुमको कहा था कि हम आएंगे तो तुमें बहुत बारेंगे तुमें सामज भी नहीं आया I know that you do be a lot of thetest because I am out of practice इस वक्त वह बहुत अच्छा होता तो क्योंकि इसकी टेखनीक होती है कि आपको आवाज कितना बैठाना है और वो क्या है रियाज जैसे हम गाने का करते है वैसे इसका भी रियाज होता है तो वह बहुत नजा आथा था और यह दुबिंग टैलेंट पहचाने किसने पापई तो मेरे सारे टैलेंस ःवाल दुबिंग नहीं है दोस्त यह बहुत अभी श्रुवात है लिए अर थो नहीं तुम होती करना, टतों तो मेरे की हाया कि तूम टूम करों बबबिग्कि टॉउरक ए ढ़ा है, यह मेरे एक काका थे जो यह करते थे कि यह ऐसा है, अच्छी उनकों ना मुझे घर से भगाना था, कि यह घर पे रहेगी, हमें परिशान करेगी, इस अच्छा है, इसको बजी रखो, वो जीननी को रहा था था नि कि भूत है, इसको बजी रखो किसी चीज में, तो I think इस वजे से, and there was this uncle of mine who used to do all of this, so वो मुझे एक दिन लेकर गए, और वो सब मैंने देखा, और वो मुझे इतना पसंद आ गए, कि हम लग बसाब मैं स्कूल के बाद यही आऊंगे, और पर मैं पूरा दिन वही रहती थी, और यह करती थी, और फिर वो करते करते, it happened, and then college, college में, then theater, theater के बाद, एक तो बहाँ पर मिठी is quite a prestigious college, तो महाँ पर ऐसी बहुत सारे auditions और वो सारी चीज़े आती रहती थी, और वो theater actors को तो ढूंते ही थे, तो वहाँ से फिर auditions देना शुरू किया, and I think right after college, I did my first show, फिर सुभाव गी. मेरा, actually, पहला audition था, तुम्हे वो show पता है, याद है, Swastika, अगले जनम, वहे बेटिया ना की जो, that was my first audition, but उस वक्त, it was clashing with my 12th exams, और मेरे पास ये चौश थी कि मैं वो exams छोड़कर show कर लू, जो कि हमने चूज नहीं किया, जो कि हमने चूज नहीं किया, जो कि हमने चूज तुम्हें पार टाइम, but repeating a near is not good, and I was good at studies, तो मुझे करना भी नहीं था, तो I think वो मैंने नहीं किया, उसके बाद, in first year, जब थोड़ा सेटल होगी college college में, तब ये किया था, मैंने कर्मियूद, पर वो इतना बड़ा था नहीं, मतलब वो ऐसा, महीने में दो दिन का shoot है, तो तो वो pocket money जसा था मेरा, कि मैं college में flaunt करती थी, कि तुम सब parents से pocket money लेके आती हूँ, मैं अपना कमा के लाती हूँ, अच्छा इस बाद में कि दिस चाहिए, कि जो वहां से कर्मियूद के पैसे मिले थे, दो दिन के shoot के, वो total मिला के 3000 थे, मिला 1500-1500, I don't like him, या, ऐसे सच नह पहली कमाई, and yeah, और फिर मैंने सारे classmates को sandwiches के लाए थे, और क्या किया तो न 3,000 गा, बस sandwiches की 3,000 में क्या होता है, hello, इतनी पुरारी बाद भी नहीं है, 3,000 में क्या, तुम चांद पिले जाओगे, सबको sandwiches के लाए थे, 3,000 के sandwich के लादी है, मैं वो इस ट्रेम पे, तो क्लास मे क्योंकि मैं theater भी कर रही थी उस वक्त, और उस वक्त मैं Hindi, English, Marathi, Gujarati, Urdu, सारे place कर रहे हूं, you name it and I'm doing it, you had all the more reasons to show up, तो मतलब college में बहुत साथा popular थी हैं, हाँ, अब भी भी हूँ, excuse me, तो मतलब दुनिया जानती है, यार, तब मैं college की बात कर रहा हूँ, नहीं नहीं, तब एक quote याद आ रहा है मुझे आपका, जो आपने बोला था कि किसी गलत बंदे को date करने से बैट रहा है कि यार के life में में single हूँ, या, I'm still on that, I think इसलिए मैं शायद अभी तक single हूँ, नहीं, बट हाँ, मैंने कहा तो था, कितना stress ना life में, stress क्यों चाहिए, अच्छा तुमसे Healer, I want to say, but a wrong person can be stressful, any doctor कौन होता है अपकी नजर में Healer? क्या सा मतलब अगर कोई इसी character से अगर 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 इंटिदूस कना चाहिए, बताना चाहिए, कि हाँ यह एक reference ही है, अगर गुलकी कोगलडगा ची है, तो इस character की तरह तो मिलता जोता तो हो I think it has to be that Aditya from जब भी मैं मुझे लगे ता भी अबनोगे हाँ, वो कि वो मतलब प्याँ बिकूस नॉर्मल इंसानों के 5 mood swings होते हैं, मेरे 500 mood swings होते हैं तो I think somebody has to be, जिसमें बहुत वो ठहराव हो जो अंदर से एकदम इसा इतना शान्त हो, वो ही मुझे वो ऐसे handle कर पाएगा तो अभी तेक आपको अधित्या मिला नहीं आपका हूँ आसपास अधित्या लाइक अधित्या आसपास काफी मिले, अधित्या नहीं मिला प्यार पे बरुसा है, प्यार पे बरुसा करते हूँ कि हाँ प्यार नाम की चीज होती है इस दुनिया में और मैं एक दिन ज़रूर पड़ूगी आपकॉर्स है मैं पड़ी हूँ ऐसा नहीं कि मैं अभी प्यार में नहीं पड़ी हूँ अभी तो कहने थे सिंगल थे प्र पोसे रिजेक्ट करें अमने आप प्यार में पड़ो ज़रूरी नहीं तो सामने वाला भी आपसी प्यार में पड़े हेलो सिंगल भी पुजा रहे थे आप नहीं, इस नोट एट इस नोट एट इस देट इन तोड़ी इस वर्लव इस वरी ट्रिकी बिजनस एक तो आधर टाइम समझ नहीं आता कि सामने वाले का इंटेंशन किया है ठीक है ठीक है उसके अलाबा प्लस everybody's work life is so overpowering अब बारा घंटे महिने में 25 दिन शूट कर रहे हो कब मिलोगे boyfriend से बताओ मम में पापा से की शकल देखे जोए महिना महिना हो जाता है तो when do you even if you get into a relationship how do you maintain it and plus it with age and life and experience प्यार की परिभाषा भी वदलती जाती है सभी बदलती I think कभी न कभी कही न कहीं वो आकर ठहरेगी और वो जब ठहरेगी तब उस ही इनसान मिल जाए वाह क्या गुमा है एक नंबर बच्छी अगला सवाल करो यार तुम प्यार बार के सवाल नहीं पसंद मुझे अरे लोग जाना जाते हैं यह मेरे पास सवाल आए ऐसे कि गुल्की ते सवाल प्मूचन आए यही इस तरह से कि हमने आज सक कभी आपके वारे में सोना नहीं कि आपने कभी किसी को डेट किया हो बॉइफ्रेंट कभ बनाओगी गुल्की No, that is because I am a very private person I am very careful कि एक हिस्सा है मेरा जो दुनिया के सामने और एक मेरा हिस्सा है जो दुनिया के सामने नहीं आयेगा वो कोई कुछ भी कितना ही कर ले तुम ऐसे पूछ लो तुम ये ये कर लो तुम वो कर लो दो शादी कि खपर तो सब के सामने आईगी शेदा शादी जब वहों की तभाईगी पर वह भी बहुत मिनिमल होगा क्या यह पता है जब हम ट्रोलिंग की बात कर रहे थे तो I don't care की मेरे बारे में कौन क्या बोल रहा है पर मुझसे related की बारे में अगर कुछ बात होगी ना तो फिर मेरा असली रूप पता चलेगा जैसे जब शो के बारे में भी उता था जो गुलकी को कुछ बोलो तो कुछ मुझसे फराइक नी पड़ता कि हां बोलो सौ लोग सौ बाते पर मैडम सर को कुछ बोलोगे ना तो मेरा खून खौल जाएगा मैं बहुत आसी टरिटोरियल हूँ और बहुत प्रोटेक्टिव हूँ और बहुत प्रोटेक्टिव हूँ और बहुत प्रोटेक्टिव हूँ I'm okay with whatever happens to me but if I like you, तो तुम्हारा कोई बाल नहीं वाका कर सकता है at least तब तक नहीं जब तक मैं खड़े हूँ तो वह अच्छा भी है और वह कही बार बहुत खातरनाक भी है I'm learning how to deal with that You felt bad कि जब जो भी शोग से related भी जब आपने बात कहें आपने जो बात कहें जब वह सारी चीज़े हो रहीं तेम के शोग को लेके काम को लेके सिर्स लोग सिर्सनेस को लेकर वगर वगर कही सारी आपते वाली You felt bad that time? No, I felt bad not about what she said about me I mean, since we are talking about it I don't give a I don't care It's okay, you can say it, we'll beep कर देंगे I mean, I don't give a rat s**t what she said about me She said something about my team and she said something about the director That I'm not okay with That I'm an actor, I will say 50 people about me But you come to my set, sit with us and eat food with us You are giving us the show to our show Don't do that You want to say something against me personally, I'll be fine Yeah, bring it up You want to do a publicity stunt, eventually it happens It happens to be for publicity And there is no reason I don't know if it happens to be for publicity Of course, it happens to be for publicity I mean, what reason will happen I think even the fans and the audience and everybody knew It happens to be for publicity It's a whole circle I think it's a whole system, that you say तो वो मुझे समझ में आया कि in the grand scheme of things, अच्छा this is a way of doing things, जो मेरे जैसे actor के लिए बहुत नया था, I come from an academic background, मेरे माबाब पड़े लिखे है, मैं बहुत सब्बे समाज को बिलॉंग करती हूं, मुझे बच्पन से सिखाया गया है कि अगर आपको अच्छा platform मिले, जहां पर बहुत सारे लोग आपको देख रहे हैं और आपसे influence हो सकते हैं, then it is your responsibility to influence them in a positive way, आपके साथ गलत हुआ है और आप वो अपनी बात रखना चाह रहे हैं वो अलग है, पर मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप किसी को खुश ही नहीं दे सकते, तो कम से कम किसी को दुख ही तो मत करो, if you have a platform where a lot of people are watching you and are getting influence from you, if you can't do something positive, at least don't do something negative. एन एक और आप जो बात चले थी, शुटिंग उटिंग रुखने तक की बात आगी थी. How can I, I forget my own content. Paisan, I need you to write down everything that happens in my life because I forget. This is your thing. अब next interview में तुम मुझे सब लिख के बता दोगी कि आपने जिंदगी में यह यह किया है. I'm like, yeah, thank you. Okay. Yeah, so kya था हूँ? Okay, shooting रुखे थी वहाँ पे. कि मतलब सेट पे कुछ बाते बाते निप्टांगी कुछ बाते चलने थी, महाँ पे कुछ तो हो रहा था. No, no, no. एक सेकंड वा ऐसा कुछ हुआ था कि after… एक तो नहां, मैं भी बहुत लाइटली लेती हू इन चीज़ों को. I think I should start taking them seriously. आप लाइटली लेती हू, मैं इतना बड़ा बन गया था हू? हाँ, मैंने वो लाइटली मजाक मजाक में मैं और Sonalit Ji, हम लोग बैठकर ऐसी गपे मारते हैं आप एक तो हम बहुत मस्ती करते हैं, तो हमने मस्ती मस्ती में बोल दिया और वो मस्ती मत्ती में बात का बतंगड बन गया and set पर यह हुआ था that she wanted to talk to me about it and I was like okay I'll come in your room and we'll talk about it but what she wanted was, कि मैंने मीडिया बुलाई है, तो मीडिया के सामने आओ और तुम बात करो I'm like okay, कर लेते हैं, मीडिया के सामने बात कर लेते हैं फिर मुझे बाकी जो मेरे जो प्रोडक्शन और जो सारे लोगिन उने मुझे बोला कि माम आप इसमें मत पड़ो because आप वैसे हो नहीं, आप वैसे बात नहीं कर सकते मतलब मैं वैसे खड़े हो कर ए तू का है मैं इसे बात नहीं कर सकती यार मेरे को नहीं सिखा है मेरे माबापने I talk politely, मैं मस्तिक हो रहूं, मैं सब हूँ but I can't, I'm not crass so I can't retaliate like that तो वो मुझे उन लोग ने मना किया कि अगर वो आप पर अटाक करना शुरू करेगी ना तो आप जवाब नहीं दे पाओगे तो मैंने का यार बात तो सही है और अपन तब वो बिला कि ओ रहे थे कि मैं आपको apologize करने के लिए No no she wanted to create a scene In front of the media She wanted to shout and cry and play victim and create a scene that's what she wanted to do That's what she wanted to do That she wanted to do She wanted to do all that which I didn't know all the things I didn't know but at that time I was stopped that you are sitting in your room and don't do it because we don't have to do this and we have to shoot it But something happens Daily soap is the most popular telecast Even you know that when you are also on the set, if telecast is a so actors are not allowed to even give an interview That's the thing, I mean I mean, the whole thing I have done in shooting, the whole thing that you watch the scene, action, cut, then action, then you have to cut, then you have to do the master's cutting, that's it This is the whole format of the scene So when there is so cut-to-cut So even when there is such a cut-to-cut I remember that when you have a break then you have to give a script that you have to give a script after the break You have to perform this scene Exactly, in the lunch break we are eating one hand and one hand So when time is such a constraint and at that time I think there was a shoot and the makers told the writers that they have to cut many scenes and their work had to be done in one day So that was the one day when the shoot was required because I think even she knew that that I have packed up here and if I haven't done tantrum today then I will never do it So she wanted to shoot and I had told people that if you go and talk about it then we will have a telecast start-up So I was like, okay, fine the most important thing is the show what you will do and the bad things will be and the bad things will be I don't want to stop telecast whatever the show is my show It's my baby So I would rather take care of my baby than a screaming crazy lady So I did that and I was like, okay I told you to apologize I told you to do it But if you think that you don't have a fault then why have you to do it? Why have you to do it? Why have you to do it? You should finish the shoot I mean, shoot I will send you my house and I will send you what you do I mean, if someone is stopping the shoot or has been stopped and has been stopped and you have a telecast next day and if only you will start the work just for me then why do I think I will do it? I mean, what is the point? I will say sorry I will say sorry okay, I am sorry I said that Please finish your work It means, that's the thing that goes here the car you go and you go Yes, I will take it I will take it Exactly, I will take it I will take it If I do the same then what is the difference between her and me? Somebody has to somebody has to be sensible somewhere otherwise the world will not go the world is 95% because of the poor people and the 5% because of the good people the car will go the car will take you or I will take you I do not have the car will take you right? who has not taken you who has taken you the car will take you The life's been great The life's been great What is that? and I am I am huge I am very bored after that I came into the clarity and had about your Musee a bit of news? No! But the entire day she was killed little bit of news But then I came into the house and did not stop brother if it's a personal grudge होता तो मैं खुद जाके परस्नली जाके बात करके सौट आउट कर ली थी यह था ही नहीं परस्नली यह सिर्फ पॉब्लिसिटी के लिए था it was only for that she never spoke to me once about it she never spoke to the team अगर आपको इतना लग रहा है कि तुमने मेरे बारे मैं ऐसे क्यो का आप नीचे वाले रूम में बैठी हो आप नीचे वाले रूम में बैठी हो आप बात कर लो यह आप बोल दो प्रोडक्शन को कि उसको भेजो नीचे अगर आप में इतना एगो है कि मैं क्यो जाओ उसके रूम में उसे बेजो मैं आ जाओंगी आप बोल दो आप जैसे हम बैठ कर आमने सामने बात कर रहे ना जैसे अभी थोड़ी दिर पहले हमने एक अपने वीच की मिसंदे स्टैंडिंग क्लियर की करेक्ट सभी बादे बिकिस बोट अधर बोट एजूकेटेट अ अगर आप यह सब्सक्राइब कर रहे हो तो आप मुझसे बात क्यों करोगी आपका मकसद ही अलग है तो ठीक है और मैं यह कोई इस कॉंट्रवर्सी को हावा देने के लिए ने कर रहे हूं मतलब अब तुम पूछ रहे हो तुम मूद में ले आया हो तुमें बात कर ने बात इक शीज मुझे बताओ कि जब जिससरा से अपने बोला कि 12th के जो एक्जम्स बात हो रही है आपने बोला कि मैं एक्जम्स कर तो बलिदानी दोंगी मैं करूंगी काम बाद में लेकिन पहले एक्जम्स जब वो शो बाद में हिट हो गया तो आपको अफसर हुआ नहीं अगले जनाव मोहे बीटियाना की जो उसके लावा कोई वो नहीं कर सकता दा शी डिद ऐफंटास्टिक जो कभी आपके साथ में आपके पास में आया हो आपने उसे मना कर दिया हो बाद में वो गारेक्टर हो जाता है जिस तरह से इस करेक्टर के साथ मुआ अपको लगा कि अभी तक तो नहीं मतलब आप मौक शूट तक पहुच गये हैं या वोई शूट कर रहे हैं फिर उसके बाद में वो शूट किसी और के हाथ लगी जाता है नहीं, not that I can think of ऐसा नहीं है, जो मेरा है वो मुझे मिली जाता है । of course I am very sure of that कौनी कौननाच स glossीव गहुषकत नहीं आपकी knowledge आपसी कोई न ही सकता और आपकी किस्मत कोई नहीं छीन सकता जो आपका है वो अपको मिलेगा, और जो आपक नहीं है वापको नहीं मिलेगा digitally धूट continued we are talking, we're having fun. How many people about a song, how fun you do this, you only do this.. यह आपके लिए भी होना ही था और यह मेरे लिए भी होना ही था और अगर यह नहीं होना था तो नहीं होना था I just take everything as it comes I think there's a great bigger plan to everything हम सिर्फ यहाँ इस धर्ती पर आएं उस plan को follow करने के लिए तो ता बहुत ज़दा stress लेनी की ज़रूद नहीं है आपका निभाय वह सबसे आपका फेवरिट कौन सा क्यारेक्टर है जो आपको लगता है कि हाव यह क्यारेक्टर मेरे दिल के बहुत जादा क्लोज है और मैडम सर नहीं कहना है Actually on television तो मैडम सर ही है यार मैंने हसीना मलिक से बहुत सीखा है हसीना मलिक से जड़ यू तो मेरे बहुत बात है आपके लिए पुरुष मैंने एक प्ले किया था जी थेटर के साथ पुरुष जो इस अन ओल्ड क्लासिक जो पहले रिमा लाग और नाना पाटे करून नहीं क्या था जो इस अन ओल्ड क्लासिक एड तो बेर दिफिकल प्ले इस अवरी डिफिकल प्ले प्ले और वो उसमें मेरे उपज़ अश्रतो श राणा जी थे एंड एक तो उनके साथ ही काम करना मतला मैं आदर टाम नर्वसी रहती थी एक तो उस इंसान की भाष्ण और वो उनकी हिंदी and when he talks and that flow and that energy I used to be like this half the time की मैं कैसे काम करूं इनके साथ यार मैं तो अपातो तो होता है मेरा He's too good man पर वो प्ले था of a girl of a very independent strong girl जो अपने strength की वजे से कैसी situation में पास जाती है gets raped and then she has to pick up her broken pieces pull herself back together and fight back Oh Baba that was difficult I think so far I think that was the toughest thing I've ever done क्योंकि as an actor आप कुछ भी इमाजन कर सकते हो आप सब कुछ इमाजन कर सकते हो but as a woman आप यह इमाजन नहीं कर सकते आप नहीं आप when you draw out emotions to do a scene you draw out different kinds of emotion की कभी किसीने छेडा होगा कभी किसीने कुछ बत्तमी सी की थी तो तब क्या humiliation feel हो था वो feel करो and perform करो right? यह मेरा method है at least but playing that of a of Ambika who was oh man that was tough that was really tough I didn't know मैं कहां से क्या draw करूं और वो इतना strong emotion है कि अगर आप वो emotion completely अगर अपने अंदर उतार भी लोना तो उसे इनक्ट करना बहुत मुश्किल हो जाता है वो इतना strong है like imagining yourself being d**ked is is unimaginable कर भी लो and then portraying it oh my god it was very tough भगवान जाने मैंने वो कैसे किया है पर वो वो I think वो पहली बार था कि वो scene हो जाने के बाद जब वो scene कर लिया when she breaks down for the first time और वो scene मैंने पूरा मुझे याद है बहुत अच्छे वो मैंने कर लिया पूरा और cut हुआ and I got like a standing ovation from everybody on the set and I was feeling like a fraud at that time because I was like मुझे वो चीज जो मेरे साथ कभी हुई नहीं है जिंदगी में भगवान करे हो भी ना उसको enact करने के लिए standing ovation मिल रहा है and there are actual women out there in the world who have been through this that was tough that was really tough but huh as an actor that was that's closest to my heart मैं फील कर पा रहा हूं कि मतलब कि वो चारेक्टर केतना आपके दिल के करीब था हूं yeah yeah very yeah it was and it was overall a fantastic experience एक तो theater, मेरा पहला प्यार उपर से आप Ashutosh Ji जैसे actor के साथ कर रहे हो मतलब ऐसा actor जो आपको equal से जादा वापस देता है you know TV में नहीं होता है वो theater की मैं बात का हूं और TV की मैं बात का हूं क्या जादा चालेंग है जब आप live audience के सामने जब आप परफॉर्म कर रहे हो या तीवी पर आप परफॉर्म कर रहे हो theater, any day theater is a lot more challenging also and a lot more fun also and a lot more brutal also because on stage आपको within 10 seconds पता चल जाता है कि ये play लोगों को समझ में आ रहा है नहीं पसंद आ रहा है या नहीं ये आपका punch फूट रहा है या नहीं आपका आप जो भी remote कर रहे हो वो लोगों तक पहुंच रहा है या नहीं तो वो immediately एक तो पता चल जाता है and plus the whole adrenaline कि show खतम होने के बाद you know you get a live roar from the audience and then जो immediate reaction है कि कुछ लोग कई बार ऐसे आखे नम लेकर आप पे stage पर मिलने आते हैं because उनको इतना पसंद है TV में वो सब नहीं मलता है आपने वो show कर दिया आप किसी ने घर पे बैठके देख लिया क्या reaction हो आपको बहुत बाद में पता चलता है but this immediate exchange of energy it is it's like a drug that's the reason I keep going back to it What's your acting mantra? किसी भी character को पकड़ने के लिए आपका क्या mantra होता है कि हाँ भई इस character को में इस तरह सुलूँगी या इस character को इस तरह सुलूँगी I ask a lot of questions मुझे हर level पे हर किसी से बात करनी होती है concept के level पे मुझे writers से बात करनी है मुझे अपनी creative का vision जानना है क्या होता है कि जब कोई एक show बन रहा होता है तो show तो एक कोई एक abstract चीज बन रही है वो आपकी जहन में उसका अलग-अलग इंसान का अलग-अलग vision है और अलग-अलग display है So I want to know all of that और वो सब का मिला के मैं अपना कुछ फिर एक बनाती हूं तो वो एक मेरा process है उसके अलवा depending on the character कि character मेरी खुद के personality से कितना नजदीक है या कितना दूर है उतना ही मेरा काम होता है Like playing Hasina Malik was tougher for me because मैं real life में musti, charpi, loud यह वो, extra और Hasina Malik उतनी ही शान्त, गंभीर, सौमय हलके से बात करने वाली वैसी, feminine but yet strong, it's a difficult character man, it was a very difficult character और I think एक point पे कोई भी clear नहीं था कि इसको कैसे करना है including me वो कैसे क्या निकल कर आगया I think it's all because of him I think he wanted to do Hasina Malik through me she, goddess woman she wanted to do Hasina Malik through me but तो वो मेरे लिए important होता है कि character मेरी personality से कितना नजदी क्या कितना दूर है that helps in my process तो प्रोप्राइब जाए रहे रहे लिए कि कौन पले कर रहे है हर character, हर show, हर चीज अपने किसमत लिखा कर लाती है हर चीज इनफेक्ट अपनी किसमत लिखा कर लाती है आप सिर्फ जरिया है आप जरिया है कि मेरे अंदर से इतनी सारी बाते निकलें और इतना मज़ा है, मैं दो कप कॉफी के पीलू, मौँ आधी कुकी खालू, I think you were the way. And I was the way for you to find a different facet of your work progress. So I think हम सिर्फ एक दूसरे के लिए जर्या है. सबसे जादा मुश्किल रोल कौन सा था, हसीना के लाबा? यही, पुरुश, बहुत मुश्किल था, भाई. TV की बात कर रहा हूँ, यह तो थेटर का हो गया. TV में? TV में तो toughest was Hasina Malik only. सबसे जादा मुश्किल यही था है, हर देने एक नहीं खानी. सबसे मुझल, सबसे चलंजिंग यही था, I think for शुरवात के 3-4 महने तक मुझा नहीं पता था, मैं क्या कर रहा हूँ. मैं बस और Hasina Malik पौचा गैसे आप तक? Like I said, मैं जर्या हूँ. यह तो diplomatic जबाब होगे, लेकिन आपके बास में कैसे आया है Hasina Malik? जैसे सारे काम आते हैं, आप audition देते हो, आप को बलाए जाते हैं. नहीं, मैं वह प्रोसेस की बाद नहीं कर रहा हूँ, आप शुड़ और हो रहे हैं, कि यह character है, इसके अंदर audition दो जाके, यह production यह show लेकर आ रहे हैं. अब आपको यह character के बारे मालम पड़ता है, उस वक्त आप क्या कर रहे होते हैं? तो मुझे जब first, so यह script, जो final जो show बना है, यह third, fourth version है, इसके पहले इसके बहुत सारे अलग-अलग versions थे, because things are always, you know, a work in progress. So, जो सबसे पहले मुझे आया था, वो तो audition ही completely कुछ अलग था, और वो जो मैंने किया था, it was very light-hearted, it was more towards comedy, वो इतना ठहराफ वाला character नहीं था, and, और तब जब मैंने किया था, तब मैं बहुत reluctant भी थी, I was like, क्यार, क्यूं बना रहे हैं, यह F.I.R. जासा अल्रेड एक अच्छा show बन चुका है, क्यूं आप वैसा कुछ बनाकर इसको छेंडने की कोशिश कर रहे हैं, तब मेरे दिमाग में आया था, और यह कुछ बहुत ओने नहीं वाले देखते हैं, पर फिर जब मैंने ओडिशन स्क्रिप्ट पड़ी तो बहुत इंट्रिस्टिंग सा कुछ क्यूट साथ, जो केदी आकर बैठा है, उसको पानी का ग्लास ओफर कर रही है, और उसका बात करते करते बार बार पैंट किर रहे, तो वो उसको बोलती है, अरे मैं आपको अपना बेल्ट निकाल कर दूँ क्या, मैंने का यार यह क्या अजीब है, यार कौन सा पुलीस वाला ऐसे करता है, तो आई थोट यह कुछ वैसा ऐफार टाइप अनिमेटेड कॉमड़ी वाला वैसा कुछ यह कुछ एक शो होगा, जो भी मुझे जैसा भी समझ महा है, मैंने वो किया, और इसके बाद फिर उन्होंने मुझे दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा, जैसे-जैसे script बनती गई और बदलती गई, वैसे-वैसे character बनता गया और वैसे-वैसे फिर वो, then I started with my process and everything, तो वो करते-करते-करते-करते, तो वो करते-करते-करते, यह मुझे नहीं बता. फिर भी, आपने पूचा नहीं कभी? नहीं. कभी नहीं? पूचा था क्या? नहीं. नहीं. मैं, मैं, कोई नहीं कर सकता था, हसीन मलिक, मेरे अलव, हलो. अब मैं ऐसा कह रही हूँ, पर तपका मुझे नहीं आदी. I don't think मैंने पूचा होगा. I don't think मैं कभी पूचते हूँ. मैं यह सब फालतो की बाते नहीं करती है. मुझे करनी चाहिए. नहीं. पिर जैसे, for an example, क्योंके जब एक फैमली के साथ में काम करते हैं, तो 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 यह महौल ही ऐसा हो जाता है. हमने कहीं बार देखा है, प्रोडिसर्स भी आ रहे हैं, कि आपने पूचा है, अगर मैं नहीं तो फिर कौन? क्योंके एक क्यारेक्टर के लिए बहुत सारे लोग अप्रोच होते हैं, जो मुझे फॉर्मेट मान रहे हैं. मुझे जहां तक पता है, दो क्यारे तक रहे हैं, जो मुझे बारे के में, जो मुझे बहुत से बुए इसे अगुटे हैं. मुझे एक जीज़ जरूरर याद है, कि लिए हैं, कि अप बहुत मुः तक तक मुझे आपक को चाही है कि ए निटे भी टोजा दो यादा है, यज पूनुट है कि वियुक्त और मुद्ध भूख सोफ वने शुफ आइच अच्छिछ। यज वूड़त शुफ आइज भगवान जने शुफ आइज। क्या भगवान मतलब.. तुब यज बदे शुफ आइज आइजु आइज आइज। सुफ आइज। क्योंकि पुलीस यह अलाग चारेक्टर है ना पुलीस वाला कुंटेसेंचल कड़क होता है पट इनको यह जजबात वाली पुलीस वाली चाहिए थी जिसमें बात है और जजबात है और जजबात है जो आपको लगता हो के हाँ यार यह यह अजीब सा थाही है ठीक नहीं थाही स्टार्टिंग डेज कि अगर वात कहो तो और मैंने जहां तक एक चीज़ और भी बढ़ी है कि मतलब के बहुत ना रिजेक्शन्स भी देखें आपने स्टार्टि स्टार्टिंग में हाँ बहुत क्या हुआ करता तो अस वक्त यार एक तो क्या है नो पता है यह अक्टर की लाइफ का रिजेक्शन जो है ना ऐसा मूँ पे आपको कोई नहीं बोलता है कि तुम पसंद नहीं हो गट आउट इतना ड्रामा नहीं होता है वह अपको बल देंगे हाँ जी we let you know फिर वह let you know कभी नहीं होता you just have to assume कि अच्छा नहीं हुआ होगा तो वह mind game जादा होते है उसमें आपको तभी की तभी कोई बता दे कि देखो भाया नहीं हो रहा तुमसे ना हो पाई जाओ तो आप गुसा करोगे then you finish it and you move on पड़ यह जो नहीं बताने वाला system है उसमें आपको रोज लगता है कि अच्छा शायद phone आ जाए अच्छा शायद पता चल जाए अच्छा शायद कुछ हो जाए that is very tricky यह कौन सा दौर था यह यह आपको दौर अभी भी होता है hello नहीं starting में क्योंकि अब तो लोग पहषांते हैं अब मतलब मुझे ऐसा लगता है ऐसा कुछ नहीं है ऐसा कुछ भी नहीं है यह हम घर से रिकॉर्ड करके भीज देंगे ऐसा भी तो हो जाता है नहीं नहीं बस वो थोड़ा सा एक लेवल डिफरेंट हो गया है कि we let you know की जगा होता है ma'am we let you know अच्छा ma'am आगे जोल गया तो होता वही है अगर होना होगा तो अपको फोन आएगा नहीं होना होगा तो कोई पूछनेने नहींवाला है अपसे कि अपसे इतने हैं तो कोई सीमपिछी और मेरे सत्फट बहुत बरा हुआ है ऐसी कोई बात नहीं है बढ़ बढ़ टो इस एटिवर्कट फोन कोल टो मेक मेरे लिए पहुड़्ूबोगों को तूम्हीं पहोन कर कि खीजल कि कि फईज़न को पा का च विछ च जो मैंने आती है कि प्लीज तुम जाओ GG मैं नहीं भोलाओंगे तुम भोलाओंगे मुझे भीस्टे अब थी 2030 टो नो गॉझे ठीकल एफ दो उख ट्वह थै दिस शालनी So many shows, so many things, so many collaborations कि या मैम, we let you know Then they never let me know अब तक कितनी auditions आपने दे होगे? अरे बाबा, more than 400-500 क्या बात कर रहे हो? easily 400 auditions easily इसमें से क्या क्या निकल उड़ है? films, ads सब films, ads, television और क्या होता है? Film ads, short films short films नहीं, not really but films ads, television mostly television OTT More than 400 500 5 के अंदर होगा मैं अभी कुछी दिन पहले बैट कर ऐसे सोच रही थी कुछ कही कही पुराने-पुराने फोन में कुछ कभी मिल जाते ना videos वगेरा तो मैं देख रही थी It's been 13 years, man 2012 was my first show वो तो मेरी बाच्चा से मेरी उम्र का पता नहीं चलता but it's been a long time 13 साल में 500 auditions नहीं होंगे क्या है? Of course 13 साल में 500 auditions होंगे लेकिन आपने काम बहुत limited किया है हाँ भागवान बहुत कम चीजों के लिए मुझे जरिया बनाता है मेरा स्वाल है कि कई या आपको पसंद नहीं आया कि करीब आपको बहुत करना ठीक नहीं लगा कि यार कि वो चराक्टर्स ज्यों है या वो आप तक पॉच्छ नहीं पाए मैं जो हम 500 क्यारेक्टर्स के जो हम फारडिशन देते हैं यह तो जब बात बंती बंती जब हमारे पास में आता है कि हमें लगता है कि हार अब यह वाले करेक्टर को पिले करेंगे फिर बाद में बढ़ा कि नहीं यार यह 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 जादा है कि मुझे या तो चालेंजिंग लगे कि यह भाई मुझे समझ नहीं आ रहा है तो अब तो यह करेंगे, तो अब तो यह करेंगे, तो अब तो यह करेंगे, यह मुझे समझे नहीं आ रहा है कि यह क्या है और इसको कैसे करना है, तो अब तो यह करना ही है फिर मतलब, तो यह ऐसा होता है, यह अदर्वाइस, इस लाइक की, नहीं यार, I'm not gonna have fun while doing it, it's gonna be too easy for तो भी लगता है, नहीं छोड़ो, बहुत काम है, मैं घूमाऊंगी कहीं, और कितने फ्रोड से आपकी मुलगाद होई है, क्योंकि इस इंडिस्टी के लिए, फ्रोड मतलब जैसे कि हम आपको यह काम दे देंगे, हम आपको यह करवा देंगे, not really, I think I've been very lucky, जो आपको जो एक सारी की छीजें उन्दें ट्रोड मतलब ट्रोड मतलब ट्रोड मतलब इस इसे बात करीई कांप कहां कौन से जमाने के हो, hello, excuse me, hello, मतलब हमारे जमाने में ना सोरचल मीजिया नहीं डूणते थे लोग को, it is a regular way of you meet people. and you meet casting directors and you give auditions तो मुझे तच्छ वोड आइडिन्ट मुझे ऐसा ना casting couch वाला कुछ हुआ है ना ऐसा fraud audition वाला कुछ हुआ है ऐसा कुछ नहीं हुआ किसी कभी कोई पैजान वाले ने कभी किसी ने जो आक्टर्स का जो आपके गरूप होता है इंडस्ट्री में मेरे हाडली फ्रेंड्स है I have a lot of acquaintance I have a lot of colleagues I know a lot of people I like and who like me back but दोस्त मेरे नहीं है मैं इतने सारे interviews करता हूँ मैं इतने सारे लोगों के साथ में मिलता हूँ हर इंसान की ये चीज हर इंसान ये बन्ता ये चीज बोलता है हर अक्टर इंडस्ट्री मेरे फ्रेंडे करना हु वह इंडस्ट्री मेरे फ्रेंड्स नहीं है मतलब इतनी बड़ी इंडस्ट्री है इतनी सारे लोग अश करते है इंड़्स्ट्री फ्रेंड्स बनते क्यों है आकर यार यह मुझ नहीं पता पर मुझे बहुत लोगों ने बोली यह बाद पर मुझे जरूरत नहीं पड़ी ना मेरा स्कूल कॉलर यहां पर हुआ है तो मेरे अल्ड़डी पुराने दोस्त इतने भधेर पड़े हैं उन्हीं से अब दोस्त गेनेंगे तो किसे किसे गेनेंगे जो आपको लगता है कि यह मेरे फ्रेंड्स हैं इंडस्ट्री से नाई निल कुण आई कांट इवन तिंक आफ इंगल नेम क्या बात के रहे हुआ है बट इस नाट थिंग नहीं बाद तिंग नहीं बन पाते हैं यह अमने एक रोल के लिए पचास हजार लोग रेडी है अपस में इतना कॉंपटिशन है इतनी क्या बोलते हैं इन सिक्योरिटी है एंड प्लस मोस्ट इंपोर्टेंटली सर्वाइवल भाई हम कितने भी अच्छे दोस्ते हैं पर अगर घर का भाड़ा देना होगा तो फिर कॉंसी द यह न यह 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 I will go get that job because you won't come to my brother. तब वो जब इतनी बड़ी reality है, तो उसके आजी पूछ नहीं है. और उसमें बुरा मानने के कोई बात नहीं है. Once you get to a stage where you can afford to be better, then it's a choice whether you be better or not. But when you're in survival mode, you're in survival mode. It's animal kingdom, baby. Survival of the fittest. You believe in quality not in quantity. I believe in quality. I think I'm a blessed child. I think I have had… मैं बिल्कुल नहीं बोलूँगी कि मैं बहुत गरीबी से आई हूँ. और मैंने बहुत दुख देखा, ऐसा कुछ नहीं है. Touch wood, I come from a very good family. I come from a very educated family. And… मुझे अच्छा अच्छी जिंदगी मिली, अच्छी परवरिश मिली, अच्छा प्लाटफॉर्म मिला. तो मैं quality work करना afford कर सकती हूँ. इसलिए मैं करती हूँ. अगर नहीं afford कर पाती, तो नहीं करती हूँ. अच्छा कोई मुश्किल दिखा है अपने आपके लाइब कर? जो अपको लगता हो कि यारी मेरे लिए बहुत आदा मुश्किल था ही. Isn't it how you look at it? Like, I can sit here and tell you that Madam Sir के पहले का जो face था, वो बहुत मुश्किल था. 1.5-2 साल तक मेरे पास काम नहीं था. पर वो actually in reality इतना दुखी नहीं था. I was like, yeah, okay, I tried. मैंने महनत की sincerity से सब कुछ किया. नहीं हो रहा है, कुछ और कर लेंगे life में. Maybe life wants to show me something else. I was okay with leaving this and doing something else. अब मैं अभी चाहूं तो बैठकर TRP के लिए और sympathy के लिए बोल सकती हूं, कि वो बहुत दुखी समय था मेरे जीवन का. मेरे पास काम नहीं था. काम नहीं था, of course. मैं काम ढूंड रही थी और नहीं मिल रह था. यह भी सत्य है. पर वो कोई ऐसा difficult difficult phase नहीं था. मतला सबसे पहले सबसे आगे जिन्दगी. एक आर्टिकल शेपाता जहां पर आपने बोला था कि My skin tone is my USP. बहुत पुरानी बात है यह. Yes. So, it still is. What about it? बताओ अब इसके वारे में. और फिर आपने दूसरे इंटर्वी में आपने एक एक बात और भी कहिती कि मुझे ना मेरे skin tone के लिए मुझे बहुत जादा लोगों ने जच किया एक तो ना I don't understand this one thing कि एक मुद्दा जो बहुत सालों पहले आपने बोला था जो सच है वो उसी को पकड़ कर उसी को बड़ा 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 बनाके उसी को हमेशा ग्लोरिफाइ किया जाता है It's like somewhere we don't want happy people to succeed हम चाहते हैं कि दुख हो मुझे मेरे करंग के लिए reject किया गया था मैंने बहुत दुख जेला है उसके बाद मैं यहां पहुची हूँ तो अच्छा लगेगा नहीं यह भाई बहुआ था बहुत पहले एक बार कि छोटी सी बात थी वो कि मैं मेन लीड के ओडिशन के लिए गई थी और मुझे देखकर उसने बोला कि हाँ हाँ नौकरानी के रोल के लिए आँ जाओ बस सिर्फ इतनी सी बात थी कोच बहुत बड़ी बात नहीं थी कोच बहुत मेरे को यूमिलेट नहीं किया गया था हाँ exactly and actually if since a lot of people are watching this I would like to say कि आपकी जिंदगी में हर छोटी हार को या हर छोटे rejection को ना इतना romanticize मत करो that is how you grow अगर आप reject नहीं होगे ना तो आपको success का मजा नहीं आएगा अगर आप हार होगे नहीं तो आपको जीतने का मजा नहीं आएगा that's a fact और वो जो ये जो incident जो है भी जो मैंने एक बार कभी तो कितने सालों पहले का था और वो हर बार हर इंटवी में यही पूछा जाता है but वो जो हुआ उसमें in reality किसी की भी गलती नहीं वो इंसान जो audition लेने बैठा था उसकी क्या गलती उसके सामने रोज जो है बीस गोरी चिटी लड़कें आ रही है में लीड के audition के लिए बीस सावली लड़कें आ रही है नौकर के audition के लिए उसमें एक लड़की अगर बीच में आई है मेरे जैसी जो आकर बोल रही है तो उसका पंपूस होना बनता है ना अब उसमें उसकी क्या गलती अब मैं उसके सर पर टोक ना पोड़दू की ये तो भाई मेरे साथ बहुत गलत हुआ ये तो अत्याचार हो गया मेरे साथ What? Who's that fault? दाहरना ऐसी चीजों से नहीं बदलती है। If you want to change this, change it at the education level. Change it in upbringing. Change it in people who romanticize it. इसको एक्ता sympathy vote अब लेनी की जरूरत नहीं है. एक तो मुझे sympathy vote बिल्कोल नहीं पसान. मेरे साथ बहुत बुरा हुआ है. बहुत अच्छा हो मेरे साथ, बहुत अच्छी जिन्दीगी जीरू मैं. अच्छा एसा है भी लुक करते हैं, आपको लगता है सब? आपको कौन लगता है सब आपके साब से यार यह ना बहुत victim card कहलते हैं. या victim card करता है. कौन नहीं खेलता? You take more interviews than me. यू नहीं. मैंने तो बता है ना, लोग मुझसे कहते हैं यार इंडस्ट्री में हमारे friends नहीं. तो मेरे लिए बड़े शॉकिंग सी बात हुती है, इतनी बड़े इंडस्ट्री में कुछ काम कर चुके हैं. और वो कहरें कि मैंने दोस नहीं कमाई. अच्छा, एक बात बता, तुम्हारे कितने दोस्ते हैं इंडस्ट्री में? बताओ, ना मताओ. अब दियार अटु मैंने इंटर्वी के दौरा नहीं बता सकता हैं, लेकिन बहुत हैं. Friends you would call at 3 a.m. To tell your, open your heart out. यह जो दो बंदे बैठे हुए हैं, यह सब मेरे दोस्ते हैं. इनको भी कर सता हूँ है. इनको कर सता हूँ है. तुम्हारे तुम्हारे प्यारी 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 स्माइल दे रहे हैं. Nice, that's a good question. कि अभी है मैंने लोगों को रात में फोन. कि यह सब काती बात है. आइचे जए जए पाती है. बात परिशान करता है लाट को फोन कर कि. . कि अबेन कहिछे बात है तो शीट की बात हो रहा है राज. कि यह सब बात है कि यहाँ पर मिलेंगे, यहाँ पर सुर्णी करेंगे, वैसा और वैसा और ऐसे. श्युक्षन。 क्या तरहुत सम्हें थे विर्ट सम्हें में थेश्य। इसके भी ना बेश्य। भीपैसरीन जीन जुरूरीना यार ! खानने कौ नहीं होग दोस्ती क्या करोगई दूँ है ? अब कैसा ऐसा किरेक्टर आप सोच रहे हैं ? कि यह ना गुल की जोशी को अपकरना है यह बहुत मैंने क्रेक्टर्स मैंने ऐसे कर लिए कई तरह तरह कि मैंने रोल से नुपा लिए कई तरह कि मैंने प्लेस कर लिए अब ना एक मुझे मिला निये अब जिसमें गुलकी जोशी को देखने को मिलेगा लोगों को के लगे लगे लोगों को अभी भी निक आचान पाएंगे के कि गुलकी जोशी क्या है ऐसा लगता है अपको यार आपने मजाग में थोड़ देर पेले बात बोली तक तो लोगों मुझे खुद नहीं पता अपने अधर तैलेंट के बारे में मुझे खुद नहीं बता था कि मैं फंदरा मिनिट का इंटर्वी देर घंटा हुने आया भाई देर घंटे से हम बैठ कर बाते कर रहे हैं इवन I didn't know about this, even you don't know about this, so हम जब खुद के बारे में इतना कम जानते है तो फिर दुनिया को तो पता लगने में टाइम लगे गाई ना, but answering your question, मैंने इतना सोचा नहीं, I take, like I said, I take life as it comes, so मुझे सामने से कुछ ऐसा आता है, मुझे लगता है मज़दार है, challenging है, मैं कर लेते हूं, but अगर ऐसे मुझे पूछा जाए कि, what role I would like you know love to do would be like a superwoman or a catwoman or a superhero or spider woman or something like that, but like asa fantasy and the cape उड़ रहा है, और उंगली से गोली ने कल रही है, that will be fun to do. मेरे एक सवाल अदूरा रहे गया, जो मैं पहले पूछ रहा था, कौन सा? खयाती से गुल्की का, ये बार वार शिवात हो रही है, लेकिन बाद नहीं कहीं कहीं कुछ चली आती है, मैं गुमारी उपर तुम घूमन रहे हो, खयाती से गलैरी बनी कैसे, ये बताओ. So Khyati is my actual name, जो राशन कार्ड होता है, चेक्पुग होता है, स्कूल कॉलेज होता है, फ्लाइट के टिकेट होती है, बो सब Khyati जूशी है, बट मुझे घर में प्यार से गुल्की कहा जाता है, गुल्की मेरे घर का नाम है, बट हुआ ये कि, जब ये ही करम युद काई, आफ उनोंने मेरा नाम गुल्की दे दिया था, मैंने अपना नाम भाँ जाकर Khyati बताया है, तो वो इस असनवादा है कि नहीं ख्याती तो कोई हैंने, बनाक का नहीं बोगी, तो भलते रहा है, ये, आईए, और मैंने और अडिशन दिया और वो हो गया, और वो हो गया, अ और वह गुलकी टॉन्ड आट टू लगी एल्सो फर मी एंदेन लेटर रान आट लेटर आन आट अब इस तो बोर टू किलिड़ दे इस नहीं नहीं है ख्याती है और फिर वह गुलकी नाम के रियक्शन भी मुझे बहुत अच्छे मिलने लगे कि बड़ा क्यूट चा नाम है तो मैंने का ठीक है तो फिर इसी को चलना दो और यह लखी भी है अपने लिए अब तो मुझे तो मतलब गुलकी नाम के लोग की अच्छ नहीं बले इसाट नहीं बले मैं एक ही हूँ मेरी पूरी कॉंटक लिस्त में सिर्फ एक ही नाम है गुलकी जॉषी मैं एक ही हूँ बास तो क्या उसमें अच्छी बात नहां तो ऐसे बने गुलकी So that's how it happened कि, first I was too lazy to clear the confusion, and second, Gulki was… तुझ जो चलने चलने दो हाँ, turned out to be lucky for me कि हाँ चलो दिया, Gulki की नाम से audition और वो हो भी गया And plus… Akshay Kumar से inspired था गया? नहीं, नहीं नहीं असा नहीं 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 असा बिलकुल नहीं है And plus, Gulki as a name, no, feels more informal to me क्योंकि आप स्कूल कालोज में ख्याती-ख्याती-ख्याती-ख्याती-ख्याती-ख्याती तो ख्याती जोशी Gulki ना मुझे ऐसा वो घर पर Gulki बोलता है मुझे पाप और मुमे के, Gulki, Gullu ऐसा सुनने की आदत है So Gulki is a lot more informal, a lot more personal and a lot more… कामर for me So I think that's the reason I let it stay that I'll make the entire world my family that I'll make the entire world my family that I'll make the entire world my family That's all What's your favorite? Gulki? Gulki, of course Koyi Khyaati बलाता है तो च्याती रखता है? No, that's not My split personality comes to me Gulki is a different Khyaati Okay, how do we define it? This is Gulki, this is Khyaati Now I think I think I hardly I think only my school friends and college friends now call me Khyaati but now everybody calls me Gulki Now Gulki is he Is that the advice you always have for you? Gulki, you should do this or not that you should do it What are you advice you give to? I think he's got me disappointed Don't tell me what you say to me No, no I think whatever the girl finally decides to marry for him he will give a warning that you have to make all the best I don't know if you are doing what you are doing but all the best but merely unka advice again like I said that always choose the high road and one more thing that that like you know both my parents are this thing about is first of all knowledge never goes waste and second is up up musti karo aap sab karo but the way how you treat others represents your upbringing so if you're respectful towards other people that shows your upbringing if you're disrespectful towards other people that shows your upbringing so that is one thing who mere bar mein mein us cheez ko leke bhot conscious rathi ho ki saamne wala kaisa bhi attack uska response mere hat mein you show me anger i show you anger back then there's no difference between you and me aap saamne se mujh se aap kitne hi bat tamizhi se baat karein me mujhe kaisa javaab dena hai ho mere hat mein because i'm representing my parents i'm representing my upbringing no matter what you say that's you that's you that's what you are how i respond is what i am that is one thing that they've taught me and i've been very clear about it ki thik hai ko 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 kuch bhi bholi mein meri hesaab sehi chalongi aap kis ke zahada close ho mom ya dad mein dono ke equally close ho hai hai mein dono ke equally close ho aisa kuch nahi mein iklaauti ho na toh mein laadki ho toh idhar se koi parishan karta toh min udhar chalye jati udhar se parishan karta toh min udhar chalye jate i hope they're not watching achha dono ye na creative field se belong karte hai thik hai unki ki advice ho ti apki acting ko leke ghar tum hiye karo ya yeh try karo very critical baba mein puchna hi chhoddi hai mein ne very critical very critical mahtla who karemas ho paate hain apki acting se unka kya reaction ho ta hai ki yaar ki tumne yeh bhot acha kare diya ya tum aur better kare sakti tini ha so madam sir ki ginnke shayad doh scene ho gaye jinn ko dhekker hunnho mujhe ka hai ki hmmm thik kya tumne kisi bhi character ki nahi haa mehne bhot ghandi acting kia hai leken in subko bada acha lag raha aur yeh mujhe malumni bada raha ki yeh na fake acting hai malabh yeh fake tarif ho rhi hai us vakt nahi samajh mein aata because bhoat sari chizai chal rhe hoti dhimag mein but when you look back to some of the work that you have done toh haipko dhekhi lagta hai hai chichi chichi yeh meinne kiya hai us vakt toh loog bada tarif kar rahe thai toh wo retrospecktev wo samajh mein aata hai ki nahi nahi yeh jhooti tarif thi yeh toh bhoat karab kiya hai mehne yeh jhooti tarif kar rahe te but us vakt nahi samajh mein aata hai aur kiske lihe laga apko yeh my first show phir subah hogil ke kitta sara kuchh kuchh scene zeh mehne dekhe laga hai hai shi mehne kiya yeh what is happening to my eyebrows why are my ears moving what is this or us vakt sab bada tarif kar rahe teh ta i was like chichi chichi nahi mojha ne kira ni ni kiin ni kiin ni ni kiin ni ni kiin ni kiin aata da hi haa aata hai toh akha bhi ta hu yeh toh mai bhi kaun ga अपतो, yeah yeah true, but I am a, there is always a scope for improvement, कौन सा actor है जो देखकर बुलेगा, हाँ, ये बेस्ट से अच्छाम करी नहीं सकता, अए होगा नहीं, there is always a room of improvement. इक चिस और रही है, कि आपके शोजना कम से कम च्छे कहसे उपरेशन तक चले हैं, मैडम सर भी लगबग तीन साल तक चला है आज की तारिक में तीन साल तक शो चल जाना एक अपने आप में बहुत बड़ी बात है क्या वजह आप मानती है जो आज कल के शो यो आते हैं और यो चले जाते हैं मतलब मुझे यह आपको किसी गोना शो तक का नाम पहुचने का याद करने तक का वक्त नहीं मिलेगा और वो शो पहले से गाइब हो गए क्या वजह मनती हैं आपके साब से मुझे यह नहीं बता कि बाकी शो जो क्यों नहीं चलते मुझे यह जरूर पता है कि मैठम सर क्यों चला अब समझेश के जया बहुत अचे से समझेश है मतलब आपको आपको आर्टिस्सायान मुझे तो बिल्कुल नहीं पता हूता कि कॉन से शो जो मैं तो जब कर रही थी शो तब नहीं मुझे पताता कि मेरे competition में कॉंसे शोज है मैं तो I think I live under the rock बगवान जाने मैं कैसे इतना काम कर लिया है but I know why madam sir did work is because it gave you a hope and it put a smile on your face which I don't think I can say for a lot of shows it gives you hope कि हां अच्छाई की जीत होती है हां strength doesn't have to be proven हां कामनेस can be a solution it gives you that hope it puts a smile on your face I think that's the reason the show worked really well considering हर जगदु कि इतना ड्राम, DRAMA, DRAMA, DRAMA this was the show कि हां you can sit relax you know it's not heightened emotions it's not it's not here it's here so I think that's the reason कि अच्छाई के बैढ़े है relax ह सब को आप सा बैटी है आप सब बैढ़े आप सब दो, गरवालों के साभद पढ़े börjar हासिये, खेलिये, खाना खतम किरिये, तब तक शो कर दूख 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 यह, है इस, of course, of course the script, script, most importantly the script, script आती है, उसके बाद director आता है, उसके बाद actor आता है हम बहुत आखरी में आता है, सबसे पहले script, writer, writing is the most important thing and unfortunately in our industry writers don't get their due, I think in television उस speed में, लिखना और हर बार कुछ नया लिखना, is difficult, is difficult वहाँ पर आशर कि नम पड़ जाता है, जब आपको मालम पड़ता है कि रातो रात किसी set से actors को replace कर दिया गया तो हुआ है ना मेरे साथ ऐसा? अपके साथ में हुआ है, कब? मैं शो कर रही थी, PR अंग्रेज, या, हाँ, उसमें मुझे, उसमें क्या reason दिया था मुझे? मैंने चुट्टी मांगी थी, क्योंकि मुझे दो दिन के लिए कहीं जाना था, और मुझे बहुत खुशी-खुशी उन्होंने बोला कि हाँ, मैं आप दो नहीं चार दिन की चुट्टी लीजिए मैंने का, ओके, ठीक है, मुझे लगा, आपने कुछ स्क्रिप्ट में इदर उदर किया होगा, तो सुट्टी पे चली गई, मुझे बाद में पता चला कि अगले दिन उन्हें चलते सीन में किसी और को बुला लिया, मैं एक सीन आधा शूट करके गई थी, उसके क्लोज़ ब कि अगए कोशिच नी कि, मैं तो गूमने चली गई थी, मैं तो ट्रेक पर चली गई थी, मैं अब दो दिन की चुट्टी आपने मांगे और उने बोल दिया कि, मुझे लगा कि उनको दाया आगई मुझे इतने दिनों से काम कर रहे, चुट्टी दे दो, मुझे क्या पता र मुझे यह रीजन दिया था, मुझे यह रीजन दिया था कि मैं बहुत बड़ी लग रही थी इस रोल के लिए, या जो मेरे ऑपोसिट जो हीरो था, I was looking older than him, or he was looking younger, I don't remember, मुझे तो कास्ट भी याद नहीं है, ऐसा कुछ रीजन दिया था था उन्होंने, but I think एक दो महीने पर फिर वो शो ही बंद हो गया, तो I was like, hmm, अच्छा हुआ, बस, उतना ही, that's it, I don't और कितना काम कर चुके थे आवसमें, और उनको कभी है रिलाइस हुआ कि यह रिलाइस हुआ कि यह बहुत जाद अब, ऐसी लग रही है I think एक देड महीना कर लिया थे मैं यह लगा, अब एक महीन ते लिगुन को मालों भी नहीं पड़ दीग दूभ लिया और इसके बाद फिर, पता नहीं अज यह तो पता है यह जिटना एक्टर्स को पता चलता यह जितना इक्टना मीडियमें आता है उसके पीछे की कहानी ब जीट, I seriously, when you ask me also na, कि आपने पता नहीं किया, या आपने पूछा नहीं, कि आप जितना इन चीजों में गुसते चाते हो ना, उतने सिर्फ आपकी ही दिमाग की बसड बनती है, और कुछ नहीं होता है, जो होना है, वो एवेंचुर ही होना है, अब मैं तो हो ही गई नहीं, र हम सुनते हैं कि ये एक शो करके इन में बहुत tantrums आगए हैं, ये, there's no point to it, because everybody is replaceable, everything is replaceable, and everything is temporary, तो आपकी इस बात के हवा में आप रहे, you are just smaller than a speck in this big universe, you are very easily replaceable, तो इसा अच्छा अपनी जिंदीजी अच्छे से जीओ, जो होना है, वो हो गई, you just have to keep flowing as it comes, you have to keep holding on, letting go, holding on, letting go, बस यही एक चलता रहता है में शुक्ति और किसी TV actor के वारे में अगर आप बताना चाहें, कौन है वो, किसको लगता है इसा, लगता है आपने देखा कभी, feel गया, कि बहुत ऐसा attitude है, मैंने सुना बहुत लोगों काई, पर मैंने परसनली ऐसा नहीं देखा, मतलम जो कई बार जो सरह के जो वीडियो आते हैं, like, पाप कॉंटेंट के वारे मैं बात कर रहा हूं, जो मादम जी जस तरह से नको है जिस तरह से नको cover किया जाता है, जिस तरह से उनको वो, अशूल मीडिया पे जो mahal बनाया जाता है, what's your take on it, बिग बाअ बावस के ओपर बिस अब Lime Light में रहते हो, सारी पैपराजी है, यह है, वो है, वो है, वो है, फिर नया सीजन आता है, पुरानी कंटेस्ट कौन बूचता है? My craft will take me forward, the actual work will take me forward, no? Not reality shows. Not reality shows. मैं reality, मतलब, जहलक करने में मज़ा आएगा, नाचूंगी मैं मस्ती करूंगी, रहर्सल होगी, रहर्सल होगी, that's the fun, I'm a fun driven person. I'm not a very money driven or a very fame driven person. वरना तो हम 50,000 interviews कट चुके होते हैं, बैठकर अभी तक, had I been that. But I'm a very fun driven person. तो जहलक करने में मज़ा आएगा मुझे, खत्रों के खिलाडी करने में मज़ा आएगा. Big Boss में मुझे मज़ा नहीं आएगा. Big Boss मतलब क्या, उतना वैसा kitchen politics तो ऐसी घर में होता है, और screen पर भी जाकर वही करो. तो फिर क्या फाइदा पढ़ाई लिकाई करने का, इतना craft पर अपनी मैनत करने का, theater करने का, ये करने का, बू करने का. अगर वही करना है तो, ऐसा मुझे लगता है. जो करते हैं, I'm sure they have their reason and people love it and people watch it, no judgment to anybody. But मेरी choice नहीं है, मुझे नहीं करना है. पापरासी कुल्चर के ऐसे दिखते हैं? जैसा social media है, जब तक है, तब तक है, जब नहीं है, तब नहीं है. They're just doing their job at the end of the day. मतलब I'd, you know whether stars or actors get angry at the paps or whatever, whatever it is, everybody is just doing their job at the end of the day. जब ये गैस हूँ बाले जब पोस्त आते हैं, I'm sure आपने देखे हूँ है. हाँ. वो क्या है? वो क्यों शुरू हूँ हूँ है? Why do we want to decide from a woman's ass who she is? Why, who began this? That's one thing that I really don't understand. You tell me, why does that happen? I don't know, maybe views, maybe engagement. That's a little weird. मैं उसके बारे में तब तक नहीं कोई opinion बना सकती, जब तक वो मेरे साथ नहीं हूँ. Yeah. मेरे साथ हो का तब मुझे समिन में आएगा कि क्या है ये? अच्छा, आपने आपके बारे में सबसे जादा खतरनाक रूमर क्या सुना है? जो आपको लगता हो क्यार कि ये रूमर मेरे लिए बहुत जादा खतरनाक था, मैं इसको सुनकर बहुत जादा अपसेट होगी. एक तो मैं अपसेट किसी रूमर से नहीं होती. ये कहां से रूमर बन गया भाई? ये कहां से रूमर बन गया भाई? Is that I'm dating Rahil. Rahil Azam. We're such good friends, हम इतनी मस्ती करते थे. Like and मतलब दूर दूर तक वह वैसा कुछ, हम तो romantic scene करते वक हसते थे एक दूसरे को देखके. Like we were that good friends. और फिर वहां से रूमर शुरू है that we're dating and पता नहीं कुछ fan clubs भी बन गया है और कुछ-कुछ रुल्की भी चल रहा है कुछ तो ऐसा जिन्दगी में. ये कहां से आया भाई? और ये कहां से आया तो आपको क्या मतलब मानम पड़ा कि किस तरह से? और रहिल है और रहिल है और रहिल है और रहिल है और मैं भी इन्सान हूं कि हाँ भी है तो है डंके के चोट पे है और नहीं ये तो नहीं है तो I think that was the most unlikely rumor that I heard. Yeah, that's it. तो बहुत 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 बहुत? No, it was funny. We called each other and we laughed over it. That's it. I'm so very happy. I am in touch with little bit in touch with everybody. एक तो अच्कुल social media से वैसे you get stay in touch, no? तो मैं हूँ युक्ती से कभी-कभी Instagram पे बात हो जाती है, Pushpa जी से होती है. Sonali ji, I still say call her Pushpa ji. I mean, Pushpa ji, आपको याद भी हो Pushpa ji के रूप में आती है? Yeah, yeah, yeah. वैसे ही है अभी तक. And, सबसे बात होती है. Priyanchu से, Ajay भाई से, Bhaavika से, सबसे. मतलब ऐसा रोज हम बैठ कर गप पे नहीं माते है. उनका किया रेक्शन थे जब बात हुए? उनके बास में कॉल किया, वो लुक नज़ रहेंगे? वो जब ने मुझे फोन करके पूचा कि तुम कर रहे हो मादम सर हमें क्यों ही नहीं बता है. मैंने बाई, मैं नहीं कर रहे हो. मैं नहीं कर रहे हो मादम सर हमें नहीं बता है? हाँ, बोलते है, तुम कब कर रहे हो मादम सर? How is this happening? I'm like bro, I'm not doing this. I don't know where this information is coming from. I'm not doing this, I'm not doing this. I'm not doing this, I'm not doing this. So there are a few things that are happening but it will be a little bit faster. We will release it later, tell us. He's very smart, no he is. He thinks he's very smart. He is so disappointed in everyone that he is so disappointed in me. Me, right? Everyone, right? Here are 3am friends. You are 3am friends and I'm not sure you are. No, no, there are a few things that are happening. But it's too early to say because I'm not allowed to talk about them. And if that's what I mean. Just like that, everything is happening all right now. So I said, I'll tell you. I'll tell you first. That's why I'll tell you. That's why I'll tell you. What do you need to tell me? You'll research it, right? Right? Okay, I'll take it as a compliment. It's a compliment, hello. I don't think. You have a lot of comments coming from me. This is my life's biggest interview. Number one. And it's the first time that the person interviewing me knows more about my life and my career than I remember. So I loved it. Thank you very much. Thank you so much. I'll talk very well. You verylike cameras can often talk to me.